तो कैसे हो दोस्तों, आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम कंपेयर करने वाले हैं न्यूली लॉन्च हुई मारुति सुजुकी स्विफ्ट के VXI variant को Hyundai की Aura के S variant के साथ में। दोनों ही वेरिएंट दोस्तों बेस से एक ऊपर वाला मॉडल है जिसको कि हम कंपेयर करने वाले हैं। इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे इन दोनों वेरिएंट की प्राइस को, इंजन स्पेसिफिकेशन को, फीचर्स को और डायमेंशन को, और आपको बताएंगे कि इन दोनों ही गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी की तरफ आपको जाना चाहिए, क्योंकि प्राइस में दोस्तों यहाँ पर आपको ज़्यादा बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा इन दोनों ही वेरिएंट के बीच में। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले कंपेयर कर लेते हैं इन दोनों वेरिएंट की प्राइस को। तो दोनों ही वेरिएंट की प्राइस दोस्तों आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। स्विफ्ट का VXI variant यहाँ पर आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में सात लाख उनतीस हज़ार रुपये की दिल्ली एक्सशोरूम प्राइस पर मिल जाता है। वहीं Hyundai Aura का S variant यहाँ पर आपको सात लाख बत्तीस हज़ार रुपये की दिल्ली एक्सशोरूम प्राइस पर मिलता है। दोनों के ही बीच में यहाँ पर आपको सिर्फ तीन हज़ार रुपये का ही दोस्तों डिफरेंस देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको ज़्यादा बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। बात करें AMT transmission की तो VXI variant में AMT transmission मिल जाता है, जबकि आपको Aura के S variant में CNG का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों के अंदर आने वाले इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन दोनों ही गाड़ियों के अंदर देखने को मिलता है। मारुति की स्विफ्ट में नया जेड सीरीज का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जबकि Hyundai की Aura में आपको कप्पा इंजन देखने को मिलता है 1200 सीसी का फोर सिलेंडर में। पावर यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिलती है दोनों ही इंजन के साथ में। टॉर्क भी यहाँ पर आपको लगभग बराबर देखने को मिल जाता है। माइलेज में यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा, लगभग चार के एम का माइलेज मारुति की स्विफ्ट में ज़्यादा देखने को मिलता है company claim. Real world mileage भी दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस ही देखने को मिलेगा इन दोनों ही गाड़ियों में, लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको Aura के अंदर CNG का वेरिएंट भी मिल जाता है। कंपेयर करें दोस्तों इन दोनों ही गाड़ी में आने वाली डायमेंशंस को, तो Aura दोस्तों यहाँ पर आपको सेडान रूप में देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आपको डायमेंशंस के अंदर लंबाई ज़्यादा देखने को मिलेगी Hyundai की Aura में। चौड़ाई लेकिन यहाँ पर आपको मारुति की स्विफ्ट में पचपन एम की ज़्यादा मिल जाती है। स्पेस वाइज दोस्तों आपको दोनों ही गाड़ियों के केबिन स्पेसियस देखने को मिलेंगे, लेग रूम हेड रूम दोनों ही आपको गाड़ियों में अच्छे मिल जाते हैं। लेकिन बूट स्पेस में यहाँ पर आपको अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। Hyundai की Aura में एक सौ सैंतीस लीटर का बूट स्पेस ज़्यादा देखने को मिलता है। तो प्रैक्टिकलिटी के मामले में दोस्तों Hyundai की Aura थोड़ी सी आगे है स्विफ्ट से, क्योंकि यहाँ पर आपको बेहतर बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा मारुति सुजुकी स्विफ्ट के मुकाबले। तो अब दोस्तों हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और कंपेयर कर लेते हैं इन दोनों ही गाड़ी की एक्सटीरियर और इंटीरियर प्रोफाइल को। बाहर से दिखने में और अंदर से दिखने में इन दोनों ही गाड़ी का वेरिएंट कैसे लगते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे मारुति सुजुकी स्विफ्ट के VXI variant की एक्सटीरियर प्रोफाइल के साथ में। तो VXI variant की एक्सटीरियर प्रोफाइल दोस्तों आपके सामने है। ब्लैक कलर की स्पोर्टी फ्रंट ग्रिल यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, जो कि काफी ज्यादा स्पोर्टी डिजाइन आपको मारुति की स्विफ्ट में दिया गया है। फॉग लैम्प दोस्तों आपको इस वेरिएंट के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन आप आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवा पाएंगे।
हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलाइट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। आर फोर्टीन इंच के स्टील व्हील यहाँ पर आपको मिलते हैं, जिनके साथ के आपको फुल व्हील कवर भी दिए गए हैं। बॉडी कलर के डोर हैंडल देखने को मिल जाएंगे। बॉडी कलर में ओ आर वी एम मिल जाते हैं और जो टर्न इंडिकेटर है दोस्तों वो भी ओ आर वी एम के ऊपर दिया गया है। तो डिजाइन वाइज दोस्तों यहाँ पर मारुति की स्विफ्ट थोड़ी सी बेहतरीन लगती है, क्योंकि यहाँ पर आपको स्पोर्टी डिजाइन देखने को मिलता है और पहले से ज़्यादा शार्प डिजाइन दोस्तों यहाँ पर मारुति की स्विफ्ट में मिलता है। वहीं बात करें इस गाड़ी के इंटीरियर की, तो इंटीरियर का डिजाइन दोस्तों आप देख सकते हैं बलेनो से इंस्पायर इंटीरियर दोस्तों आपको नई स्विफ्ट में देखने को मिलता है। ऑल ब्लैक इंटीरियर आपको वी एक्स आई वेरिएंट में दिया गया है। म्यूजिक सिस्टम दोस्तों आपको कंपनी से ही इंस्टॉल देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको आफ्टर मार्केट कोई भी काम करवाने की जरूरत नहीं है इंटीरियर में। बात करते हैं दोस्तों Hyundai Aura के एस वेरिएंट की एक्सटीरियर प्रोफाइल के साथ में, तो Hyundai Aura की एस वेरिएंट दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको ब्लैक कलर की फ्रंट ग्रिल देखने को मिलती है। हेलोजन हेडलाइट्स यहाँ पर आपको मिलती हैं। प्रोजेक्टर वाला सेटअप दोस्तों आपको नहीं मिलेगा, ये एक डिफरेंस मिलता है। LED day time running lights यहाँ पर आपको मिल जाती हैं Aura के अंदर, जो कि आपको स्विफ्ट में मिसिंग मिलती हैं। फॉग लैम्प दोस्तों आपको इस वेरिएंट में अवेलेबल नहीं है। बॉडी कलर के डोर हैंडल देखने को मिल जाते हैं। बॉडी कलर में ही ओ आर वी एम यहाँ पर भी आपको दिए गए हैं, लेकिन टर्न इंडिकेटर दोस्तों आपको ओ आर वी एम पर ना देखकर फेंडर के ऊपर दिया गया है। ये एक डिफरेंस देखने को मिलता है स्विफ्ट के COMPARISON में। आर फोर्टीन इंच के डुअल टोन स्टाइल व्हील यहाँ पर आपको मिलते हैं, जिनका लुक दोस्तों यहाँ पर आपको एलो व्हील की तरह लगने वाला है, लेकिन स्टील व्हील ही ये रहने वाले हैं। जेड शेप के एलईडी टेल लाइट्स दोस्तों यहाँ पर आपको Hyundai की Aura में रियर प्रोफाइल के अंदर देखने को मिल जाते हैं। हालांकि आपको स्विफ्ट के अंदर भी एलईडी टेल लाइट्स देखने को मिलती हैं। बात करें इस गाड़ी के इंटीरियर की, तो इंटीरियर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा प्रीमियम साइड में रहने वाला है, क्योंकि Hyundai के इंटीरियर की क्वालिटी दोस्तों मारुति से थोड़ी सी बेहतर रहती है। डुअल टोन का कलर थीम यहाँ पर आपको मिलने वाली है। टू डिन का लेकिन म्यूजिक सिस्टम यहाँ पर आपको कंपनी से देखने को मिलेगा। स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स मिल जाएंगे। तो म्यूजिक सिस्टम के मामले में दोस्तों यहाँ पर आपको मारुति की स्विफ्ट थोड़ी सी बेहतरीन लग सकती है, क्योंकि यहाँ पर आपको टच स्क्रीन कंपनी से ही देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप डिजाइन और लुक देख सकते हैं Hyundai Aura के एस वेरिएंट के इंटीरियर का। तो ये तो बात होगी दोस्तों इन दोनों गाड़ी की एक्सटीरियर और इंटीरियर प्रोफाइल के बारे में। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इन दोनों ही वेरिएंट में आने वाले सभी फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कॉमन सेफ्टी फीचर्स के बारे में, जो कि आपको वी एक्स आई वेरिएंट और Aura के एस वेरिएंट में देखने को मिलेंगे। तो सिक्स एयरबैग दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में दिए गए हैं। हाई स्पीड अलर्ट और सीट बेल्ट रिमाइंडर का फीचर मिल जाता है, जो कि कॉमन फीचर है। एबीएस विथ ईबीडी का फीचर मिल जाता है ब्रेकिंग के लिए। सेंट्रल लॉकिंग दोस्तों यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में मिल जाएगी। Speed sensing auto door lock का फीचर मिल जाता है। चाइल्ड सेफ्टी लॉक का फीचर मिल जाता है और रिवर्स पार्किंग सेंसर यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में मिल जाएंगे। रिवर्स पार्किंग कैमरा किसी में भी नहीं मिलेगा। दोनों ही वेरिएंट में आने वाले कॉमन कंफर्ट फीचर के बारे में बात करें, जो कि आपको स्विफ्ट के वी एक्स आई वेरिएंट और Hyundai Aura के एस वेरिएंट में देखने को मिलते हैं। तो मैनुअल एसी यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में दिया गया है। टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील का फीचर यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में मिल जाता है। फ्रंट में ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट मिल जाता है मोबाइल चार्ज करने के लिए। इसके अलावा यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाता है। Front and rear power windows यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में देखने को मिलेंगी। इसी के साथ में आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओ का फीचर भी दोनों वेरिएंट में दिया गया है। फ्रंट में दोस्तों यहाँ पर आपको सेंटर में कप होल्डर मिल जाता है, रियर डिफोगर का फीचर यहाँ पर आपको मिल जाता है और को ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर भी यहाँ पर आपको दोनों ही वेरिएंट में देखने को मिलेगा। तो ये सभी फीचर्स यहाँ पर आपको बिल्कुल कॉमन देखने को मिलेंगे इन दोनों ही वेरिएंट में। बात करें कुछ एक्स्ट्रा फीचर के बारे में, अगर आप स्विफ्ट का वी एक्स आई वेरिएंट खरीदते हैं तो कौन से एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं जो कि आपको Hyundai Aura के एस वेरिएंट में नहीं मिलेंगे। स्विफ्ट के वी एक्स आई वेरिएंट में दोस्तों आपको टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम मिलता है, एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले के फीचर के साथ में, जो कि आपको Aura में नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल दोनों ही वेरिएंट में मिलेंगे। स्विफ्ट में दोस्तों आपको फ्रंट सीट के एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, जिसको कि आप ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। ब्रेक असिस्ट का फीचर मिल जाएगा सेफ्टी के लिए। इसके अलावा आपको ई एस पी का हिल होल्ड कंट्रोल का फीचर भी मिल जाएगा सेफ्टी के लिए। तो ये एक्स्ट्रा फीचर यहाँ पर आपको स्विफ्ट में देखने को मिलेंगे, Hyundai Aura में नहीं मिलेंगे। बात करें Hyundai Aura के एस वेरिएंट में आपको आने वाले एक्स्ट्रा फीचर के बारे में, तो यहाँ पर आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम का फीचर मिलता है जो कि स्विफ्ट में मिसिंग है। रियर एसी वेंट्स का फीचर मिलता है जो स्विफ्ट में मिसिंग है और जो काफी काम का फीचर है। रियर सीट के एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर आपको मिलते हैं, फ्रंट सीट के नहीं मिलेंगे। रियर में दोस्तों आपको सेंटर में आर्मरेस्ट मिलेगा कप होल्डर के साथ में। LED day time running lights यहाँ पर आपको मिल जाएगी और कूल्ड ग्लव बॉक्स का फीचर भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये सभी फीचर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे इस गाड़ी के एस वेरिएंट में, जो कि आपको स्विफ्ट के वी एक्स आई वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको स्विफ्ट में नया डिजाइन देखने को मिलता है जो कि आउटडेटेड नहीं है। Hyundai Aura दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी आउटडेटेड हो चुकी है, लेकिन प्रैक्टिकलिटी के मामले में दोस्तों Hyundai की Aura थोड़ी सी बेहतर है मारुति स्विफ्ट के COMPARISON में। तो ये था दोस्तों इन दोनों ही गाड़ियों का वेरिएंट COMPARISON वीडियो। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का कॉन्टेंट लेकर आते रहते हैं।